Hi friends, good morning. जैसा कि आप लोग पहले से ही जानते हैं कि मेरा चैनल का नाम IT solution Chandimaa tech channel है और मैं हमेशा से क्या है दोस्त, एक टेक्निकल इक्विपमेंट पे वीडियो लाता हूँ और टेक्निकल क्लास के ऊपर भी वीडियो लाता हूँ। तो मैं, मेरा एक सब्सक्राइबर है, वो कमेंट में लिखे थे कि सर आप FAT और NTFS के बारे में बताएं। तो क्या है, मैं आज FAT और NTFS के बारे में कुछ स्लाइड लेके आया हूँ। सबसे पहले दोस्त आप ये समझें कि FAT और NTFS क्या होता है। तो देखिए, ये विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर होता है दोस्त, और ये FAT और NTFS system एक फाइल सिस्टम है जिसके तहत हमारा हार्ड डिस्क हो या मेमोरी कार्ड हो, कोई भी स्टोरेज डिवाइस हो, उसमें फाइल को किस प्रकार से अरेंज करेंगे, यानी कि सेव करेंगे, कैसे सजाएंगे, वो कौन तय करता है दोस्त? हमारा FAT और NTFS file system ही तय करता है। FAT पुराना टेक्निक था दोस्त और NTFS अभी न्यू टेक्नोलॉजी है, अभी सारे में NTFS file system ही चल रहा है। जब भी आप कंप्यूटर को या मेमोरी कार्ड को अगर फॉर्मेट करते होंगे तो देखते होंगे दोस्त, जैसे कंप्यूटर में आप विंडो फॉर्मेट करते होंगे तो उनका ड्राइव के लास्ट में देखना लिखा होगा NTFS drive, dynamic drive या FAT ड्राइव। तो FAT वाले में NTFS वाला डाटा नहीं जाता होगा, ऐसा दिक्कत आपने फेस किया होगा। तो FAT और NTFS क्या है दोस्त, एक ये फाइल सिस्टम है। आइए मैं अभी आपको स्लाइड के माध्यम से बताता हूँ। देखें, सबसे पहले FAT और NTFS क्या है, इस बात को जानने से पहले आप ज़रा ये सोचिए कि आप, आपने ये दोनों नामों को कहाँ पर पढ़ा है था। इन्हें आपने तब पढ़ा होगा जब आप किसी फाइल को या फिर अपने एसडी कार्ड को फॉर्मेट कर रहे होंगे। मैं बताया ना दोस्त, पहले ही बताया कि जब भी आप अपने मेमोरी एसडी कार्ड मतलब मेमोरी कार्ड या अपना लैपटॉप को जब फॉर्मेट कर रहे होंगे तभी आपको ये फाइल सिस्टम दिखता होगा उधर, NTFS file system और FAT thirty two. अब आप सोच रहे होंगे कि इनका उपयोग फाइल को डिलीट करते वक्त किया जाता होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। FAT और NTFS का नाम इनसे बिल्कुल अलग है। FAT और NTFS क्या है, इसका इस्तेमाल कैसे किया जाता है, ये सारी जानकारी आप इस लेख में पढ़ेंगे, मतलब इस स्लाइड में पढ़ेंगे। देखिए नीचे क्या लिखा है दोस्त, आपने कंप्यूटर में देखा होगा कि डाटा कई जगह पर सेव होता है। जैसे कुछ डाटा आपकी हार्ड डिस्क में, कुछ डाटा आपका रैम में, कुछ डाटा पेन ड्राइव में, कुछ डाटा एसडी कार्ड में, कुछ सीडी या डीवीडी में। इन सभी के लिए डाटा ट्रांसफ़र करने का प्रोसेस लगभग एक जैसा ही होता है। हमें बस डाटा को क्या है, एक जगह से कॉपी करके दूसरी जगह पेस्ट करना होता है। आइए अब नेक्स्ट स्लाइड में, और हमारा काम हो जाता है। अगर किसी को समझ में ना आए दोस्त तो मेरा कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं इस पे और बढ़िया से वीडियो बना के आपको दूंगा। लेकिन इसके पीछे अलग-अलग टेक्निक होता है, इनके पीछे जो टेक्निक होता है उसे ही हम FAT और NTFS कहते हैं। मतलब कि जो अपना कोई भी एसडी कार्ड है या हार्ड डिस्क है, कोई भी स्टोरेज डिवाइस है या मास्केबल डिवाइस है दोस्त, उसके अंदर डाटा जिस टेक्निक से सेव होता है उस टेक्निक को ही हम दोस्त FAT या NTFS file system कहते हैं। इतना तो आप लोग सभी जान गए होंगे दोस्त कि FAT और NTFS system क्या होता है। पहले आप ये समझिए, ये एक फाइल सिस्टम है, ये एग्जाम के व्यू से भी बहुत इम्पोर्टेंट चैप्टर है। इसे हम इस तरह भी समझ सकते हैं कि आपने देखा होगा कि जब आपको मेमोरी कार्ड में डाटा ट्रांसफ़र करना होता है तो आप अलग तरीके से करते हैं, लेकिन जब आपको वही डाटा सीडी या डीवीडी में करना होता है तो क्या है, आप अलग प्रोसेस से करना पड़ता है। तो यही सब फाइल एलोकेशन होता है, मतलब फाइल एलोकेशन होता है जिस जिसमें आपके कंप्यूटर का एलोकेशन सिस्टम यह तय करता है कि किस फाइल को किस जगह पर किस तरीके से एलोकेट करना है। मतलब कंप्यूटर को ये पता होता है कि किस फाइल को किस जगह पे किस तरीके से एलोकेट करना है। ये सब कौन करता है दोस्त, FAT या NTFS सिस्टम। तो FAT क्या है, ये पुराना सिस्टम है। अभी जैसा कि देखिए मैं आपको पहले ही बताता हूँ कि FAT क्या होता है। What is the FAT. FAT का पूरा नाम है फाइल एलोकेशन टेबल। अगर एग्जाम में पूछता है फुल फॉर्म दोस्त तो देखें एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। FAT का पूरा नाम होता है फाइल एलोकेशन टेबल। ये 1997 में पहली बार इंट्रोड्यूस हुआ, मतलब उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में ये बना था दोस्त। FAT को पहली बार बिल गेट्स और मार्क मैकडोनल्ड ने साथ मिलकर बनाया था। कौन बनाया था दोस्त? बिल गेट्स और मार्क मैकडोनल्ड, दो साइंटिस्ट थे दोस्त, ठीक है। बिल गेट्स जिनको कि क्या है, पूरे चिप इनका जन्मदाता कहा जाता है। तो ये दोनों मिलके, आप ये नाम भी याद रख सकते हैं कि FAT को बिल गेट्स और मार्क मैकडोनल्ड, ये दो साइंटिस्ट थे दोस्त, इन्होंने बनाया था 1997 में। उस समय इसमें काफ़ी छोटा डाटा स्टोरेज होता था FAT में। समय के साथ साथ इसमें कई सारे बदलाव भी हुए। शुरू में जब ये आया था तब हार्ड डिस्क चार जी बी का हुआ करता था। मतलब जब ये FAT थर्टी टू सिस्टम आया था तो ये कितने हुआ करता था दोस्त, इसका हार्ड डिस्क चार जी बी का हुआ करता था। उसके हिसाब से फाइल को एलोकेशन यानी उन्हें कहाँ पर रखना है तो ये सिस्टम लाया था उस समय FAT सोलह, मतलब जब ये FAT file system आया था तो जब फर्स्ट में आया था तो कौन सा आया था दोस्त, FAT सोलह सिक्सटीन, काफ़ी मशहूर था। लेकिन समय समय के साथ कई बदलाव हुए, हार्ड डिस्क और रैम के साइज बड़े हुए, जैसे जैसे हमारा रिक्वायरमेंट बढ़ता बढ़ता गया। जैसे आप जानते हैं कि आवश्यकता ही क्या है, आविष्कार की जननी है। पहले दोस्त हमारे पास नॉर्मल वीडियो नॉर्मल वीडियो थे, उसके बाद धीरे धीरे ज़माना बढ़ता गया, एच डी वीडियो आए, फिर सुपर एच डी वीडियो आए, फोर टू के वीडियो आए, फोर के वीडियो आए। तो आज के देख रहे हैं जनरेशन जैसे जैसे बढ़ता जा रहा है दोस्त, तो जितना हम एच डी जाते रहें बढ़ता जा रहा है, सिस्टम का रिक्वायरमेंट बढ़ता जा रहा है, तो उस हिसाब से क्या है हार्ड डिस्क का साइज़ भी बढ़ाना पड़ रहा है, रैम का साइज़ भी बढ़ाना पड़ रहा है, तो उसी हिसाब से क्या है फाइल सिस्टम भी चेंज हो रहा है। तो सबसे पहला दोस्त FAT में FAT सोलह आया था, FAT सोलह फाइव फाइव सिस्टम आया था, फाइल सिस्टम आया था, वो बहुत दिन चला। FAT सोलह जो फाइल फाइल सिस्टम है दोस्त वो बहुत दिन चला और काफ़ी अच्छा था। लेकिन जब हार्ड डिस्क और रैम का साइज बढ़ा तो सिंपल सी है उसकी टेक्निक भी डाटा सेव करने का कुछ चेंज होगा। तो फिर आया दोस्त FAT थर्टी टू, जिसका मतलब कि अगर कोई डाटा सेव होता है तो थर्टी टू बिट में सेव होता है। FAT थर्टी टू का मतलब क्या है, थर्टी टू बिट में सेव होता है, और सोलह का मतलब क्या है तो सोलह बिट में सेव होता है। तो चलिए आप FAT थर्टी टू के बारे में समझ गए, अब मैं आपको NTFS के बारे में समझाता हूँ। तो सबसे पहले बताता हूँ दोस्त कि NTFS क्या है। NTFS का पूरा नाम क्या है, new technology file allocation system. New technology file allocation system. NTFS का फुल फॉर्म क्या है दोस्त, new technology file allocation system. आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसे माइक्रोसॉफ्ट और आईबीएम दो जो है चिप निर्माता कंपनी है दोस्त। जैसे आप देखे होंगे माइक्रोसॉफ्ट जो सॉफ्टवेयर डिजाइन करती है और आईबीएम, ये दो क्या है, आईबीएम को और ये दो कंपनियां हैं दोस्त। इन दोनों कंपनियों ने मिलकर ये NTFS file system को बनाया था। क्यों बनाया था? क्योंकि इसका आगे चल के हमको जरूरत sixty four bit operating system आ गया, प्लेटफॉर्म आ गया, मेमोरी कार्ड बढ़ गए। तो भाई जब बढ़ गया दोस्त तो फाइल सिस्टम को भी चेंज करना पड़ेगा। तो उन्होंने क्या किया, FAT को हटा के NTFS टेक्नोलॉजी को लाया, जिसका कि फुल फॉर्म होता है new technology file allocation system. इसमें सबसे पहले विंडो के एनटी सिस्टमों में इस्तेमाल किया गया। NTFS file एलोकेशन का सबसे नया, मतलब कि सबसे नया फाइल एलोकेशन सिस्टम है। इसे हम FAT का अपग्रेड वर्जन भी समझ सकते हैं, मतलब FAT का ये अपग्रेड वर्जन है और ये हर कंप्यूटर में पहले से मौजूद होता है। इसकी सबसे अच्छी बात यह है कि ये बड़ी हार्ड डिस्क फाइल को सपोर्ट करने की क्षमता रखता है। अगर बात FAT के लेटेस्ट वर्जन FAT थर्टी टू की बात करें तो ये ज़्यादा बड़ी फाइल को सपोर्ट करने की क्षमता नहीं रखता है। FAT में आप सिर्फ चार जी बी तक की फाइल का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर FAT एन टी एफ मतलब FAT file system अगर आपका कंप्यूटर में है या आपके उसमें है दोस्त, तो वो क्या करेगा, ओनली फॉर चार जी बी तक का ही फाइल को सेव कर सकता है, उससे ज़्यादा फाइल को सेव नहीं कर सकता है। जबकि NTFS में इससे ज़्यादा बड़ी फाइल हो जाता है। इसके अलावा NTFS की सबसे अच्छी बात ये भी है कि अगर इसमें कोई भी फाइल करप्ट हो जाता है तो खुद ही उसे रिपेयर कर लेता है। आप देखे होंगे दोस्त, जो हमारा विंडो या टेन है या विंडो इलेवन है, अगर लाइट चला जाए, यूपीएस से कनेक्ट सिस्टम नहीं है, तो देखते होंगे वो ऑटोमेटिक शट डाउन हो जाता है। जब वो खोलते हैं तो देखिए ऑटोमेटिक वो रिपेयरिंग लेता है। वो इसीलिए लेता है दोस्त क्योंकि उसके अंदर क्या है, NTFS file system है। लेकिन FAT में ऐसा नहीं था। इसमें आप किसी फाइल को कंप्रेस और इनक्रिप्ट भी कर सकते हैं। मतलब आप NTFS file system में आप किसी भी फाइल को कंप्रेस और इनक्रिप्ट भी कर सकते हैं दोस्त। कंप्रेस मतलब आप समझते होंगे जिप करना, मतलब अगर दस एम बी की फाइल है तो उसको आप क्या है दो एम बी तीन एम बी बना सकते हैं। इनक्रिप्ट मतलब क्या हो गया, अगर इनक्रिप्ट कर देंगे तो आपका डाटा को कोई देख नहीं पाएगा, सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से इनक्रिप्ट करते हैं। ये दुनिया का सबसे मशहूर फाइल एलोकेशन सिस्टम है। इसकी स्टोरेज कैपेसिटी एक टीबी तक होता है, यानी कि NTFS file system एक टीबी तक का कैपेसिटी को क्या है स्टोरेज कर सकता है दोस्त। आइए अब इनमें दोनों में अंतर देख लेते हैं, कभी एग्जाम में आता होगा तो मैं कुछ पॉइंट आपको कवर कर देता हूँ। FAT और NTFS दोनों एक ही काम के लिए उपयोग किए जाते हैं, इनमें से ज़मीन और आसमान का अंतर है, लेकिन काम दोनों का एक ही है दोस्त, दोनों ही फाइल सिस्टम है। बात अगर स्टोरेज कैपेसिटी करें तो FAT सिस्टम ज़्यादा से ज़्यादा चार जी बी तक स्टोर कर सकता है। तो देखिए एक पॉइंट ये लिख सकते हैं कि FAT file system जो है वो क्या कर सकता है, चार जी बी तक का डाटा स्टोर कर सकता है, जबकि NTFS file system one T B तक की फाइल को स्टोर कर सकता है। और ये भी लिख सकते हैं दोस्त कि FAT का full form file location table होता है और NTFS का new technology file location system होता है। दोनों का फुल फॉर्म भी लिख सकते हैं। FAT सिस्टम में फाइल एलोकेशन की दो कॉपी का, दो कॉपी को मेंटेन करता है। मतलब FAT सिस्टम में क्या करता है, फाइल एलोकेशन मतलब फाइल को एलोकेशन करने की जो है दो कॉपी को मेंटेन करता है। अगर किसी वजह से सिस्टम ख़राब हो जाता है तो उस फाइल को आप बैकअप में जाकर वापस ले सकते हैं। वही दूसरी NTFS में सिस्टम ख़राब हो जाने के कारण फाइल में खराबी आती है, जिसे NTFS खुद ही ठीक कर देता है। लेकिन NTFS में क्या है दोस्त, अगर फाइल में खराबी आएगी तो NTFS खुद ही ठीक कर लेगा, बट FAT में ऐसा नहीं था दोस्त, FAT में आपको खुद करना पड़ेगा। FAT सिस्टम का इस्तेमाल SD card, pen drive, smartphone आदि में ज़्यादा किया जाता है। वही NTFS का प्रयोग कंप्यूटर में फाइल एलोकेशन के लिए किया जाता है। NTFS का इस्तेमाल स्मार्टफोन में नहीं किया जाता है। तो देख ले आपका जो स्मार्टफोन है दोस्त, उसमें NTFS का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। FAT और NTFS ने अपने इस्तेमाल, FAT और NTFS के अपने इस्तेमाल हैं, इसीलिए कुछ खास जगह पर FAT के जगह NTFS को इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है। बात अगर पूरी दुनिया के कंप्यूटर करें तो लगभग सत्तर से अस्सी प्रतिशत कंप्यूटर उपयोगकर्ता जो है वो क्या करते हैं, NTFS का ही इस्तेमाल करते हैं। FAT और NTFS क्या करते हैं और कैसे काम करते हैं, इसके बारे में आप सब जानकारी के लिए जान सकते हैं। बाकी ये अपना काम खुद करते हैं, आप चाहे तो इनके काम में कोई बदलाव नहीं कर सकते हैं। आपको आपको ये पता लगा सकते हैं कि आपके कंप्यूटर में FAT है या NTFS पे ये किस तरह काम करता है और क्या ये आपके हिसाब से सही है। तो I hope दोस्त आप लोग समझ गए होंगे कि FAT और NTFS file system क्या है। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अगर कोई भी डाउट हो दोस्त FAT और NTFS से रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, हम आपको पक्का वीडियो बना के देंगे। Thank you, धन्यवाद।